हेलो दोस्तों, ये हैं रेड वाली लाल भरमा मिर्ची जो कि सूखने के बाद ऐसी दिखती हैं। नमस्कार दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ लाल मिर्ची भरी हुई, जो कि सालों साल चलती हैं। बस हमें इनको सुखाना है और हमको इनको सुखा के रखना है। ये लगभग एक महीने तक हमको रोज़ रखनी है सुबह धूप में और वापस रख लेना है शाम को, नहीं तो ओस की बूंदों में ये ख़राब हो जाएंगी। इसलिए ये मिर्ची आप ज़रूर बनाएं। और आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको बहुत अच्छी कुकिंग की नई नई रेसिपीज़ पता चलेंगी और आपको मेरे बहुत ही अच्छे ब्लॉग देखने को मिलेंगे। इसलिए दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। देखिए दोस्तों, ये हैं लाल मिर्ची जिनको कि मैंने धोकर सुखा लिया है। इनको मैंने दो तीन दिन धूप में सुखा लिया था। ये है मसाले जो हम इसमें उपयोग करेंगे। ये है सौंफ, राई दाल, जीरा, ये थोड़ा सा मैथी दाना, ये है हल्दी, ये जीरा और ये है हींग। इसको हम कूट कर उपयोग करेंगे। और ये हैं लगभग सात आठ अच्छे रस वाले नींबू जिनका रस हम उपयोग करेंगे। और यहाँ पर ये है नमक। ये हो गई हमारी पूरी सामग्री। अब हम सबसे पहले इन मिर्चों को दो भागों में काट लेंगे। सबसे पहले इनकी डंठल को काट के अलग कर देंगे और इनको दो पीस में कर लेंगे। इस तरह से करना है जिससे कि इनका मसाला अच्छे से भर जाए, इसीलिए हम सबको दो भागों में करेंगे। हमें ऐसे करना है जिससे मसाला बाहर ना निकले। देखिए, दो भागों में करने से मसाला अच्छे से भर जाएगा और बाहर नहीं निकलेगा। इन मिर्चों को हम ऐसे डंठल निकाल कर काटते जाएंगे। ये मैंने लगभग तीन चार दिन तक धूप में सुखाई हैं, इसीलिए इनमें कुछ में ये सिकुड़ सी गई हैं मिर्चियाँ सूखने के बाद। देखिए, सूखने से इनकी ख़राब होने की पूरी वो ख़त्म हो जाती है। पूरी मिर्चियों मैंने दो भागों में काट ली हैं। अब मैं इनमें इन डंठलों को देखिए अलग अलग करके रख दिया पूरी। अब ये मसालों को हम धीमी आंच पर भूनेंगे। कढ़ाई में सबसे पहले मैं ले रही हूँ जीरा, फिर मैं ले रही हूँ सौंफ, फिर ले रही हूँ मैथी दाना। ये हमें बहुत कम लेना, नहीं तो कड़वा हो जाएगा। अब हम इन मसालों को धीमी आंच पर अच्छे से भूनेंगे। ये हमारा मसाला भुन गया है, इसको ठंडा होने के बाद ही पीसेंगे। ये मैंने मिक्सी के जार में ले लिया है सब मसाला। अब हम इसको पीस लेंगे। ये देखिए, मैंने मसाला पीस लिया है। ये बहुत ही दरदरा है, देखिए बिल्कुल दरदरा पीसना है हमको।
और ये मैंने लिया है कांच का बाउल, इसमें हम ये मसाला ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसमें हम ये हल्दी मिला देंगे। इसके बाद ये राई दाल भी इसमें मिला देंगे और हमने जो नमक लिया था इसको भी इसमें डाल देंगे। अब इन सब मसालों को हम अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद ये जो मैंने हींग ली थी इसको मैं छोटे से खलबट्टे में कूट कर ले लूँगी। ये देखिए मैंने छोटे खलबट्टे से इसको क्रश कर लिया है। अब मैं इसको इसमें मिला लूँगी। ये लिया है हमने एक छोटा सा बाउल जिसमें नींबू को दो टुकड़ों में करके इनका रस निकालते जाएंगे। ऐसे करते हैं हम सभी नींबुओं का रस निकालेंगे और इनके बीजे अलग कर देंगे।
देखिए हमारे छः सात नींबुओं का रस तैयार है। अब इसको हम मिला लेंगे अपने मसाले में। देखिए मसाला हमारा, इसमें हम डाल देंगे नींबू का रस और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
देखिए ये लाल मिर्ची जो कि हमने दो भागों में काट ली है और ये है हमारा तैयार मसाला। अब हम इस मसाले को एक एक मिर्ची के पीस में अच्छे से दबा दबा के भर लेंगे। हमको इस तरह से भरना है जिससे कि ये निकले नहीं, इसलिए अच्छे से दबा कर भरना है।
इस तरह से
देखिए मसाला अच्छे से भर जाए, हमको ऐसे करना है।
दबा दबा के भरेंगे,
ये दबा दबा के मैं भर रही हूँ। इसी तरह से हम अपनी सभी मिर्चियों को भर लेंगे।
इस तरह से भरते जाएंगे, रखते जाएंगे।
देखिए इस तरह से, और ये मैं रखते जा रही हूँ।
लीजिए दोस्तों, तैयार है हमारी भरवांलालमिर्ची, जिनको कि हम अब पंद्रह बीस दिन तक सुखाएंगे, जिससे कि ये अच्छे से सूख जाएंगी और फिर हम इनको स्टोर करके रख लेंगे। और ये काफ़ी सालों तक बहुत अच्छे से चलती हैं। इनका फिर हम उपयोग जब भी हम कुछ भी तलते हैं, पूड़ी सब्जी बनाते हैं, तब इनको हम तेल में तल के इनका उपयोग कर लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया मसाला भर गया है और ये अच्छे से सूख जाएंगी। उसके बाद ही हम इनको रोज़ हमको धूप में रखना है और धूप में से इनको उठा के नीचे रख लेना है, फिर सुबह रखना है, फिर शाम को उठा लेना है। इसलिए इनका प्रयोग आप ध्यान से करें। इनको पंद्रह बीस दिन, लगभग एक महीने तक हमको सुखाना है। इसलिए दोस्तों ये मिर्ची आप ज़रूर बनाएं। और ये सूखने के बाद इस तरह की हो जाती हैं। देखिए ये कितनी अच्छी हो गई हैं, ऐसे भरी रहती हैं। ये कभी भी निकलता नहीं है मसाला। इनको हम तल के खाते हैं। अभी मैं आपको तल कर भी बताती हूँ। देखिए ये कितनी अच्छी हो गई हैं और इनका कलर कितना डिफरेंट हो गया है। ये बिल्कुल रेड है और ये बिल्कुल ब्राउन कलर की हो गई हैं, या कहना चाहिए काली हो गई हैं। तो हमको इनको भर के सुखाना है। ये मेरी तीन साल पुरानी मिर्ची है। इनको तीन साल हो गए पर ये बिल्कुल ख़राब नहीं हुई, क्योंकि मैंने इनका बहुत अच्छे से सुखाया था। तीन साल पहले मैंने इनको भरा था, तब से मैं आज भरी हूँ। इस बार आपको मैं ये तल के बताती हूँ।
इस तरह से धूप में सुखाना है मिर्चों को।
देखिए तेल गरम हो गया है। मैं ये मिर्ची आपको तलकर बताती हूँ। देखिए इसको मैं दोनों तरफ से अच्छे से तलना है। ये तलने के बाद आपको और ब्राउन दिखेगी और ये बहुत ही क्रिस्पी रहेगी। थोड़ी ठंडी हो जाती है तब मैं आपको बताती हूँ तोड़ के। देखिए मिर्ची तल गई है। देखिए कि तीन साल पुरानी मिर्ची हैं, फिर भी इनके अंदर कितना अच्छा मसाला भरा हुआ है। और ये मैं तोड़ के देखिए कितनी कुरकुरी आवाज़ आ रही है। देखिए कितना अच्छा मसाला भरा है। आप इसको जब भी दाल चावल पूड़ी सब्जी के साथ खाएंगे बहुत ही Tasty लगती है। देखिए कितनी अच्छी क्रिस्पी है। देखिए ये है हमारी मिर्ची। नई ताज़ी लाल मिर्चों को हमने भरा। ये सूखने के बाद हो जाती हैं ऐसी। पहली प्रोसीजर ये, सेकंड ये और थर्ड ये। ये तलने के बाद ऐसी हो जाती हैं। तो ये हो गई हमारी तीन प्रोसीजर की मेथड।